एक रेलवे के इवेंट में थे वहाँ पे उन्होंने अपने नौ साल के जो कार्य थे उन्होंने गिनाया और साथ में कहा कि विपक्ष हर एक कार्य में कैसे बाधा डालती है, देखिए विपक्ष ना करती है ना करने देती है। उनके इस वक्तव्य पे क्या कहना चाहेंगे सर?
देखिए, प्रधानमंत्री जी ने बिल्कुल सही बात कही है। आज प्रधानमंत्री जी ने 500 रेलवे स्टेशंस का अत्याधुनिक बनाने का शिलान्यास किया।
जी।
आप नई दिल्ली स्टेशन का वो नक्शा देख लीजिए और जो भी लोग देखना हो देख लें। नई दिल्ली का नई दिल्ली रेलवे स्टेशन का नक्शा जो है वो बहुत जल्दी मूर्त रूप लेगा और दुनिया के बड़े-बड़े एयरपोर्ट उसके सामने फीके नजर आएंगे। मैं थोड़ा सा अगर उसको एलेबरेट करूं तो नई दिल्ली स्टेशन पे स्टेशन भी होगी, उसके ऊपर बहुत बड़ा मार्केट भी होगा और एक बहुत बड़ा हैपनिंग खुशी का प्लेस होगा, जिसको लगता है गाड़ी थोड़ी सी आगे पीछे हम पहुंच गए तो आराम से ऊपर जा कर के कहीं बैठ सकता है। अच्छी मतलब वो व्यवस्था जो सेवन स्टार होटल में होती है। और ऐसे ऐसे 500 स्टेशन बने गए, उसका शिलान्यास कर दिया। अब ये काम करते हुए एक सवाल तो उठता है ना कि क्या इस तरह का सोच भी विपक्ष जब शासन में था, सत्ता में था, आया क्या? नहीं। ऊपर से जब हम संसद चलने की होती है तो ये लोग एक कोई मुद्दा लेते हैं और कहते हैं इस पे बहस करो, और बहस भी नहीं करते और संसद को हंगामे की भेंट चढ़ा देते हैं। तो फिर प्रधानमंत्री जी का कहना तो बिल्कुल वाजिब है, क्योंकि वो परेशान इस बात से हैं कि ये सरकार इतनी तेजी से काम क्यों कर रही है। आप सोचिए कैसा लगता है सुनने में कि देश 2014 तक 74 एयरपोर्ट था देश में, और 2014 से अभी 9 साल में 74 और नए एयरपोर्ट बन गए। किसी के सोचने के लिए कितनी बड़ी बात है। अगर आपको पता चले कि पहले 12 किलोमीटर एक दिन में सड़क बनती थी, अब जो है 42 किलोमीटर एक दिन में सड़क बनती है, नेशनल हाईवे। अरे भाई, देश तो वही है, लोग वही हैं। और पहले क्या होता था कि शिलान्यास करती थी जो भी सरकार जिस रिजीम में, तो कहीं तीसरे रिजीम में उसका लोकार्पण होता था। आज जिस रिजीम में शिलान्यास होता है उसी में लोकार्पण होता है।
दूर मत जाइए, खाली दिल्ली की बात करिए। दिल्ली में 2014 तक केवल लगभग 60 किलोमीटर मेट्रो बनी थी और आज इसी 9 साल में 370 किलोमीटर मेट्रो बन चुकी है। ऐसा आंकड़ा है, अगर थोड़ा ऊपर नीचे हो जाए तो क्षमा करेंगे। तो प्रधानमंत्री जी जो ये बात कह रहे हैं ना कि विपक्ष जब सत्ता में था तो कर नहीं पाया, जब मोदी सरकार सत्ता में है वो कर रही है, परफॉर्म कर रही है। सोचिए, दिल्ली में नल से जल दिल्ली के ढाई करोड़ की आबादी में नहीं दे पाए और नरेंद्र मोदी सरकार तेरह करोड़ घरों में नल से जल गांव-गांव में दे दिया, बुंदेलखंड में दे दिया, जहां ट्रेन से पानी जाता था। निश्चित रूप से प्रधानमंत्री जी जो कह रहे हैं वो सबसे बड़ा सत्य। देखो, प्रधानमंत्री जी बिला वजह विपक्ष पे चोट नहीं करते, लेकिन जब विपक्ष सरकार की स्पीड रोकने में लग रहा है तब निश्चित रूप से बात कहेंगे भी और हम उसको बार-बार कहेंगे।
उनकी सदस्यता बहाल नहीं करते।
भाई उन, उनकी सदस्यता कोर्ट ने खारिज की थी, जिसको सजा मिला दो साल का, दो साल की सजा होते ही आपकी कोई सदस्यता चली जाएगी। बीजेपी के भी कई लोगों की गई है। अगर कोर्ट अपना फैसला बदलता है तो सजा भी बहाल हो जाएगी। अब अभी जो राहुल गांधी जी की सजा पे रोक लगी है, तो सजा पे रोक है या सजा माफ कर दी गई है, इसकी क्लियरिटी आते ही हो जाएगा, इसमें कोई रोल नहीं है। ये पूरी कहानी राहुल गांधी जी से शुरू होती है और राहुल गांधी जी पे ख़त्म होती है।
तमाम विपक्षी जो पार्टी हैं वो ये कह रहे हैं कि विपक्ष के नेताओं को जेल में डालने के काम कर रही है बीजेपी सरकार।
बड़ा मुझे दुख होता है, अरे यार अगर तुलना करना ही है तो भारत की तुलना अमेरिका से करो, भारत की तुलना चाइना से करो, भारत की तुलना फ्रांस, जर्मनी, लंदन, यूके से करो, रूस से करो, कहाँ पाकिस्तान से तुलना करने चले जाते हैं। पाकिस्तान इस समय दुनिया की 50 इकोनॉमी में भी नहीं है। स्थिति यह है कि आज वहां आटा डाल के खाने के लाले पड़ रहे हैं और हमारा देश दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी है, पांचवी। और जहां तक रही बात ना, आप स्वयं देखिए कितना ये लोग दोगलापन करते हैं।
जब राहुल गांधी जी को राहत मिलती है तो कहते हैं लोकतंत्र जिंदा है, और वही जाकर के अमेरिका में कहते हैं लोकतंत्र खतरे में है देश में। ये दोनों बात एक साथ तो नहीं हो सकती। हम सबको विश्वास दिलाना चाहते हैं ये देश में लोकतंत्र है, लोकतंत्र था और लोकतंत्र रहेगा, केवल इमरजेंसी के दौर को छोड़ दीजिए। तो
ज्ञानवापी निकल करना है।
देखो, ओवैसी जी की पूरी राजनीति डरा करके ही चली है। वो हमेशा एक हिंदू मुसलमान के बीच नफरत पैदा करते हैं, लेकिन अब उनके चंगुल में कोई आने वाला नहीं है। जो ज्ञानवापी के, वाराणसी के जो मुस्लिम पक्षकार हैं, जैसे ही सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, एएसआई ने हमें कहा है कि कोई नुकसान नहीं होगा इमारत को, सर्वे होगा, तो सभी ने स्वागत किया। अब ये ओवैसी बीच में कहाँ आ जाते हैं? बहुत ही नाजुक मसला है। जो साक्ष्य मिल रहे हैं वहाँ भगवान शिव के मंदिर के हैं। मुझे लगता है कि इसमें राजनीतिक बयानबाजी नहीं होनी चाहिए। सर्वे हो रहा है, जो सत्य होगा उसको वो स्थान मिल जाएगा।
सर, आप क्रिकेट क्यों खेलें? क्रिकेट नहीं खेलना चाहिए पाकिस्तान के साथ में।
पहली बात तो वो दौर चला गया जब पाकिस्तान की सैनिक हमारे सैनिकों को मार दिया करते थे, सिर काट के ले जाया करते थे। वो ओवैसी जो जो याद कर रहे हैं ना, वो राहुल गांधी जी के शासनकाल में उनके पिताजी के, उनके कांग्रेस के, उनके शासनकाल की बात है। पहली बात तो आज हिम्मत नहीं है कि भारत के सैनिकों के तरफ कोई नज़र उठा के देखे। दूसरी बात, हमारी, हमारे कूटनीतिक रिश्ते चल रहे हैं। पाकिस्तान का दूतावास है यहाँ पे, जाइए ओवैसी जी कभी जाइए ना, बात करके आइए। आप उसकी बात नहीं करते हैं। देखिए, ये भारत का बड़प्पन है। हमने कड़ाई से आतंक को पोषित करने वालों को जवाब भी दिया है और जो हमारे खेल के रिश्ते हैं वो चल भी रहे हैं। खेल के रिश्ते, कूटनीतिक रिश्ते चलने ही चाहिए। हाँ, पाकिस्तान कुछ गलतियां कर रहा है, हम उसका माकूल जवाब भी दे रहे हैं और भविष्य में भी देंगे जब तक पाकिस्तान अपने को सुधार नहीं लेता।